Now what are the seven mistakes आप देखिए। देखो, सबसे पहली मिस्टेक जो होती है वो होती है इररेलेवेंट मैटर। इररेलेवेंट मैटर कैसे? भाई आपकी आंसर बुकलेट आई, लेट्स से आपकी आंसर बुकलेट आई ऐसे, वो जो बचपन में आप करते हो, यहाँ पर आप क्या लिख रहे हो? ओम राम सिया राम, जय श्री राम। कॉलेज में, स्कूल में अच्छा लगता है, यहाँ पर उसके मार्क्स कट जाएँगे। Are you getting this? क्योंकि यहाँ से हो सकता है आप एक इमोशनल अपील कर रहे हो एग्जामिनर को। तो आप देखिए, सबसे पहले ये UPSC की ऑफिशियल वेबसाइट से मैं आपकी वो मिस्टेक्स निकाल के लाया हूँ, आप देख सकते हैं। कोई भी इररेलेवेंट मैटर नहीं लिखना है। जैसे आप देखिए ऐसे साइंस बना देना, यहाँ पर इस 786 ये ओम लिख देना, ये सब अवॉइड, यहाँ पर कुछ भी नहीं लिखना है आपको। अच्छा, और दूसरा मार्जिन पे लिखने की गलती। जब साफ लिखा है मार्जिन पे नहीं लिखना तो आप यहाँ पर नहीं, तो वही इररेलेवेंट चीजें प्लीज मत करिएगा। किसी भगवान का नाम इधर उधर कुछ लिखना, that is not allowed in UPSC exam. What is next mistake? UPSC का एग्जाम जब चेक होता है, तो जैसे आपका बोर्ड का एग्जाम होता है, चेक करने वाले को ना आपका नाम पता है, ना सरनेम, ना कुछ, वो सिर्फ रोल नंबर से चलता है। पर आप स्मार्ट बने, आपने अगर किसी भी इनडायरेक्ट या डायरेक्ट तरीके से अपनी आइडेंटिटी आंसर शीट में रिवील करने की कोशिश करी, वो बहुत बड़ा क्राइम है, आपका पूरा पेपर कैंसिल हो सकता है। कि for example my name is Naman Sharma, I hail from Chandigarh, ऐसी ऐसा कुछ भी नहीं। आप लेट्स से ओवर स्मार्ट बन रहे हो, आंसर के अंदर आप अपना ही एग्जांपल देके लिख दो। आपने किसी भी आंसर में किसी भी तरीके से अपनी आइडेंटिटी रिवील नहीं करनी है, क्योंकि वो अनफेयर। या तो आपने अपने आंसर शीट में नाम ही लिख दिया, सी उन्होंने पूछा था नेम ऑफ एग्जामिनेशन, आपने अपना नाम ही लिख दिया, बिल्कुल नहीं। सी या नेम ऑफ एग्जामिनेशन आपने रोल नंबर भर दिया, राइट। अच्छा, या कुछ लोग स्मार्ट बनते हैं, नाम लिख दिया और ऐसे कट कर दिया, दिख भी रहा है वो नाम, तो लिख के कट, अगर वो दिख भी रहा है थोड़ा बहुत आपका नाम, गलती से आपने लिख भी दिया तो पूरा बंद करो उसे। अगर वो दिख भी रहा है तो वो क्राइम है। सिमिलरली आंसर लिख रहे थे आप, आंसर में नीचे अपना नाम दे दिया, नॉट अलाउड। सिमिलरली ये देखो, रोल नंबर लिख के जानबूझ के ऐसा कट किया कि दिख जाए, नाम लिख के जानबूझ के ऐसा कट किया कि दिख जाए। तो सबसे पहले आपको कोई इररिलेवेंट मैटर नहीं लिखना और किसी भी तरीके से अपनी आइडेंटिटी रिवील नहीं करनी, ये क्राइम है, पूरा आंसर कैंसिल हो जाएगा। Is this clear? Let's see the next. See, चाचा चौधरी बन के मिक्स्ड लैंग्वेज में लिखना स्टार्ट कर दिया, आधा आंसर इंग्लिश में दे दिया, आधा हिंदी में, जीरो मिलेगा, जीरो, और बार बार किया तो नेगेटिव भी मिल जाएगा। जिस लैंग्वेज का आपने UPSC फॉर्म भरा है कि मैं इंग्लिश में मेंस आंसर करूँगा, आप इंग्लिश ही पूरा लिखोगे। You can not write mix writing, Punjabi में लिख दिया, हिंदी में लिख दिया, नो। सी एक आधा वर्ड चल सकता है, पर वो भी कैसे चलता है? सी लेट्स से आपको कोई वर्ड हिंदी का लिखना है तो आप इंग्लिश में लिखो। You getting this? सी आप इंग्लिश में लिख दो उसे, जैसे आप मैसेजिंग करते हो, पर क्योंकि जो एग्जामिनर चेक कर रहा है वो पूरा इंग्लिश मीडियम है, तो जब आप हिंदी में लिखते हो उसे गुस्सा आएगा, अगर उसे हिंदी नहीं आती हो कि क्या मजाक कर रहा है, वो आपका बहुत गलत इंप्रेशन लाएगा। तो मिक्स्ड लैंग्वेज में आंसर नहीं लिखना है, जो भाषा बोली गई है वही। अगर आपको अपनी हिंदी पंजाबी भाषा में कुछ लिखना है उसे इंग्लिश में ट्रांसलेट करके लिखो।
इंग्लिश में, वरना नहीं। यहाँ तक आई थिंक क्लियर है। नेक्स्ट लेट्स सी। सी ऐसा भी नहीं करना, मैंने आपको पहले बता दिया पेंसिल से नहीं लिखना है। आपने आधा आंसर पेन से लिख दिया, आधा पेंसिल से। पेंसिल से आंसर लिखना ही नहीं है, no pencil. Pencil is only used for diagrams. See what next, ये भी हो सकता है आपने अपील करी एग्जामिनर से कि सर मेरा लास्ट अटेम्प्ट है, प्लीज ढंग से चेक कर लेना, सर मैं पैसे भेज दूँगा, सर मेरा ध्यान रखना, मैं आपके ही गाँव से हूँ। वो आपकी जेल भी करवा सकता है, दिस इज नॉट अलाउड। हालाँकि ये छोटी चीज है, ज्यादातर बच्चे करते नहीं है पहले, पर कुछ लोग कर देते हैं। ये UPSC की ही आंसर शीट्स उन्होंने अपनी वेबसाइट पे डाले हैं, लोग करते हैं ऐसे कि this is my last attempt, please examine this leniently. मत करिएगा, पता चले आपका नहीं आता आंसर, छोड़ दो। अच्छा, और हैंड राइटिंग पे बड़े सवाल आते हैं। देखो UPSC की गाइडलाइन बहुत सही है, हैंड राइटिंग ऐसी होनी चाहिए जो लेजिबल हो। लेजिबल मतलब समझ आनी चाहिए। सिर्फ कर्सिव राइटिंग नहीं लिखनी आपने, वो लाइक बना बना के लिख रहे हैं क्योंकि पेपर पूरा नहीं होगा। अगर कोई हैंड राइटिंग ऐसी है जो ऐसी है जो समझ ही नहीं आ रही है, उसके मार्क्स कटेंगे। मार्क्स क्या वो देगा ही नहीं। सी आप ये रियलाइज करो, जो व्यक्ति वहाँ पर आपका आंसर चेक कर रहा है वो रिटायर्ड है, वो रिटायर्ड है, तो अगर आप उससे मेहनत करवाओगे आंसर चेक करने में, obviously he will feel bad, right. तो ये आपको नहीं करना है। एंड फाइनली अगर आप और किसी इंस्ट्रक्शन की वायलेशन करते हैं, जैसे देखो कुछ चाचा चौधरी लोग होते हैं, क्वेश्चन को कट करके अपना ही नया क्वेश्चन लिख दिया कि मैं तो यही लिखूँगा, ये स्कूल कॉलेज में होता है, यहाँ नहीं करना है प्लीज, राइट। सिमिलरली आपको अगर कोई चीज कैंसिल करनी है, लेट्स से आपने एक आंसर लिख दिया, कैंसिल करना है, तो सिंपल लाइन नहीं ड्रॉ करते, दो लाइन ड्रॉ करते हैं और उसमें क्या लिखते हैं, कैंसल्ड। खाली लाइन ड्रॉ करके कैंसिल नहीं करना है, दो लाइन ड्रॉ करके आपको कैंसिल करना चलता है। हाँ, शॉर्ट में मैं बता रहा हूँ जो सारी चीजें हैं। तो आप अगर ध्यान से देखें, like very quickly, what are the seven mistakes that people do in UPSC exam जो आपको अवॉइड करनी है, मैं बहुत क्विकली उसे रिवाइंड, अ, दोबारा करके दिखा रहा हूँ। सी सेवन मिस्टेक्स जो लोग करते हैं। सबसे पहले आप इररिलेवेंट चीज लिखते हैं, भगवान का नाम, ये वो नाम, मार्जिन्स पे लिखना, ये सब नहीं करना है। उसके बाद आप अपनी आइडेंटिटी रिवील करने की अगर कोशिश करें, ये नहीं करना है। आप मिक्स्ड लैंग्वेज में लिखें, एक ही भाषा में लिखना है जो मेन आपने बोला हुआ है। आप इंक और पेंसिल मिक्स करके लिखें, पेंसिल से कुछ नहीं लिखते हैं, आई हैव टोल्ड यू। आपकी राइटिंग बहुत खराब है, राइटिंग अच्छी नहीं है, आपने कोई अपील करी है एग्जामिनर से कि प्लीज रहम करो, ये करो, या आपने इंस्ट्रक्शंस को वायलेट किया है, इंस्ट्रक्शंस को लाइक अपना ही क्वेश्चन लिख दिया, क्वेश्चन कैंसिल कर दिया, ऐसी ये सेवन फेमस मिस्टेक्स हैं जो आपको अवॉइड करनी है। Is this clear?